नमस्कार दोस्तों, हरियाणा के विभिन्न तकनीकी शिक्षण संस्थानों से पॉलिटेक्निक डिप्लोमा करने के इच्छुक विद्यार्थियों के लिए बड़ी खबर निकल कर के सामने आई है। जिन बच्चों ने पहले अपना एडमिशन का फॉर्म फिल कर दिया था, उन बच्चों का कल यानी कि 9 तारीख को इंटर सी मेरिट और रैंक कार्ड जो है वो डिस्प्ले हो गया है। आपके सामने ये साइट पे भी दिखाई दे रहा है कि आप अपना रैंक कार्ड चेक कर सकते हो। Rank card of diploma engineering courses is available, जो सामने आपके स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है। तो इस प्रकार से आप इसको चेक कर सकते हो। जिन बच्चों ने यस्टरडे चेक कर लिया है वो बच्चे अपने काउंसलिंग की फ़ीस फिल कर सकते हैं। जिन बच्चों ने अभी नहीं किया है वो आज अपना चेक करके काउंसलिंग की फ़ीस जो है वो पे कर सकते हैं। तो काउंसलिंग की फ़ीस जो पे करनी है वो किस साइट पे जाकर कहाँ पर आपको पे करनी है, तो वो मैं बेसिक प्रोसीजर आपको बता देता हूँ। सबसे पहले अपने गूगल क्रोम ब्राउज़र में या अपने गूगल में या जो भी आपके पास अवेलेबल ब्राउज़र है उसमें अपना online test H R Y open करें या फिर गूगल में लिखें H S T E S, तो वही यही साइट आपके सामने ओपन होगी। ऐसा इंटरफेस आपको दिखेगा। तो यहाँ से डायरेक्टली अपनी इंटर सी मेरिट चेक कर सकते हो या अपना जो रैंक कार्ड है उसको देख सकते हैं। दूसरा जो फ़ी पेमेंट है वो आप किस प्रकार से कर सकते हो काउंसलिंग की, तो इस साइट को अपना क्लिक करेंगे, एच एस टी एस को क्लिक करने के बाद आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। जो इस प्रकार का इंटरफेस आएगा तो राइट साइड में यहाँ पे आपके सामने लिखा रहेगा Haryana online off campus counselling website, तो इस पर हम क्लिक करेंगे। जैसे इसको क्लिक करेंगे तो इस प्रकार की साइट आपके सामने ओपन होगी, Haryana state technical education society. इसमें आपका लेटेस्ट जो है न्यूज़ चल रही है, candidate have to confirm their registration, तो इस तरह से ये लेटेस्ट न्यूज़ चल रही है। इसमें हम लोग बॉटम फेज में चलेंगे नीचे की तरफ। जिन बच्चों को अपना कोर्स सिलेक्शन करना है वो कल की तारीख में जो आपके जिन बच्चों के टेंथ पास हैं उन बच्चों को कल की तारीख में यानी कि 11 सितंबर को अपनी कोर्स जो है उसका सिलेक्शन कर सकते हैं, अपनी ब्रांच का सिलेक्शन कर सकते हैं। अब जिन बच्चों को मैं बता रहा हूँ काउंसलिंग की फ़ी पे करनी है, तो ये जो नीचे बॉटम फेज में आपके सामने दिखाई दे रहा है new registration, forgot password, download counselling mobile app, click here to pay counselling fees, तो click here to pay counselling fees पे क्लिक करेंगे। जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। जो इस प्रकार का इंटरफेस सामने आएगा तो कोर्स का जो नेम है उसका सिलेक्शन करेंगे हम, डिप्लोमा इंजीनियरिंग, अपना रोल नंबर डालेंगे। तो जो डिप्लोमा इंजीनियरिंग के बच्चे हैं वो अपना रोल नंबर डालें एप्लीकेशन के आगे D E, D for Delhi और ई फॉर ईस्ट, तो इस प्रकार से आगे डालें डी ई कैपिटल अक्षर में और अपना एप्लीकेशन नंबर। इसके बाद एप्लीकेशन नंबर डालें, फिर इसके बाद अपना कंप्लीट नेम फिल करें जो उन्होंने ड्यूरिंग अपना एडमिशन का फॉर्म फिल करते टाइम जो फॉर्म में लिखा था तो वो कम्प्लीटली नेम फिल करें। उसके बाद अपनी डेट ऑफ बर्थ फिल करें। इसमें डेट ऑफ बर्थ फिल करने के बाद ये सिक्योरिटी जो कोड है यानी कि कैप्चा, इसको डालें और इसके बाद सबमिट कर दें। सबमिट करने के बाद आपके सामने जो काउंसलिंग की फ़ी पेमेंट का ऑप्शन है वो आएगा और अपनी फ़ीस पेमेंट आसानी से कर सकते हैं। ऑनलाइन कार्ड से कर सकते हैं फ़ोन पे से कर सकते हैं, गूगल पे से कर सकते हैं, पेटीएम से कर सकते हैं। तो इस प्रकार आसानी से आप सभी अपनी काउंसलिंग की फ़ीस पे कर सकते हैं। सभी बच्चे, चाहे वो जनरल कैटेगरी के हों या किसी रिजर्व कैटेगरी के हों, उन बच्चों के लिए पाँच सौ रुपये ये फ़ीस रहेगी। तो आसानी से आप उसका सबमिशन कर सकते हो। काउंसलिंग की फ़ीस सबमिट करने के बाद आपको डिप्लोमा जो कोर्स है, यानी कि जो अपनी स्ट्रीम है, ब्रांच है, उसको चूज़ करने का ऑप्शन आएगा। फिर वहाँ पे आपको वो चूज़ करनी है। तो उसका मैं नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगा कि किस प्रकार से आपको वो अपनी जो ब्रांच है उसको चूज़ करना है। Thank you दोस्तों।